एक गाँव में वीर और इमली नाम के दो पति पत्नी रहा करते थे। साथ में उनके वीर की माँ विमला नाम की डायन भी रहा करती थी, जो कि वीर की पत्नी इमली को देखकर बहुत जला करती थी। इमली घर में अच्छे रहने के बाद भी उसकी बातें गाँव की औरतों के साथ किया करती थी। ऐसे ही दिन बीतते गए, इमली सारा कुछ ऐसे ही सहन करती थी। दूसरे दिन इमली के घर एक औरत आती है और कहती है, तुम्हारी सास बिमला तुम्हारी कितनी शिकायत गाँव के औरतों के सामने करती है, क्या ये बात तुम्हें मालूम है? इस पे इमली कहती है हाँ मुझे सब कुछ मालूम है, लेकिन मैं क्या करूँ, गरीब खानदान से हूँ, इसीलिए चुपचाप रहती हूँ। दूसरे दिन इमली अपनी सास विमला के पास जाती है और कहती है, आप इतना गाँव के औरतों के साथ क्या करती हो? आपको मालूम है देश का माहौल क्या है, चारों तरफ बीमारी फैल रही है और आप इन गाँव के औरतों के साथ ज़्यादा बातें करती हो। एक दिन देख लेना, कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देगा, हर कोई बस तुम्हारा मजा ही लेगा। जिस पे विमला कहती है, जबान लड़ाती हो मुझसे, तुमको कैसे पता कि कोई साथ नहीं देगा मेरा? अरे अरे सब सहेलियां है मेरी। तभी दूसरे दिन अचानक से विमला का तबीयत खराब हो जाता है, जिस टाइम इमली के अलावा घर में कोई नहीं होता है। वीर भी खेतों में काम करने के लिए चला गया होता है। तभी इमली डॉक्टर को बुलाती है और कहती है, डॉक्टर साहब इन्हें क्या हुआ है? तब डॉक्टर कहता है, इमली बेटा इन्हें कोरोना हो गया है, धूप में और बाहर ज़्यादा निकलने से और औरतों के साथ बातें करती है कि ये। तभी इमली कहती है, नहीं डॉक्टर साहब, घर पे ही रहा करती थी, पता नहीं कैसे हो गया। जिसके बाद विमला को अपनी गलती पे पछतावा होता है और उसे शर्म आता है और वो इमली से कहती है, बेटा तूने डॉक्टर के सामने मेरी लाज बचा ली और मैं हमेशा से ही गांव की औरतों के सामने तेरी बुराई करती थी और आज वही सारे औरतें मुझे बीमार कर दी। अब मैं कभी भी बिना काम के घर से बाहर नहीं निकलूंगी। मुझे मालूम पड़ गया जितने भी औरतें थी केवल वो सिर्फ मेरे मजे ही लेती थी। मैं बीमार पड़ गई तो एक जन भी मुझे पूछने नहीं आया और बेटा तू हमेशा सही कहा करती थी।